हेलो फ्रेंड्स गर्जमाइट पूर आपको स्वागत है देशी सागर कुमार तो फ्रेंड्स का एंसे आपको बिल्कुल मस्त होंगे तो फ्रेंड्स आज एक लास में मैं कुछ ऐसे कोशन को सल्ब कराने वाला हूं जो जीडी के एक्जाम के हर स्रीप में दबा के कोशन कैसे हल करेंगे दिया गए यदि किसी संख्या का 30% उस संख्या के साथ परसेंट से पंद्रा कॉम है तो वह संख्या ज्यांत की नंबर निकालना कि कौन से नंबर है ध्याने समझेने कैसे हल करेंगे लेट में होता है मालना मालनी हमने संख्या एक से हमने मालनी वह नंबर क् 30% यानि X का का मतलब 30% अठाएंगे तो बट्टी में 100 E से संख्या का 30% कर दिया हमने clear है फिर आगे बोलागे उसी संख्या क्या मतलब उसी संख्या मतलब क्या बोले मतलब X का ही 60% X का 60% 30% के लिए बट्टी में 100 कितना कम है वही 15 कम है मतलब जो यह 30% संख्या है 60% से 15 कम है, कम है तो माइनस लगाएंगे, आज इतना कम है, इकोल में इधर फेक देंगे, किलिए ने 15 कम है, इतनी बात ये समझ महीं, आफ रेंट्स करना नहीं कुछ, इसको गुना करेंगे तो 60x बन जाएगा, उप 1 में 100, आफ 1 में 100, इकोल में 15 हो जाएगा, यहां से हम LC सब्सक्राइब लेंगे, तो 100 ही बन जाएगा, फिर करेंगे तो 60x, माइनस का 36, इकोल में 15, इधर भाग में इधर फेकेंगे, तो गुना में जाएगा, और माइनस करेंगे, तो 36 आएगा, यहां से कार्टेंगे तो कितना आएगा, एक्स का वालू 50, यही तो हमारा संख्य है, संख्य हमने माना था, एक्स, एक्स कर वहलू आगे 50, मतला हमारा संख्य क्या है, पचास है, करेक्ट एंसर, क्लियर होगा, समझे की नहीं समझे, डाउट पर सानी नहीं होगी, नेक्स प्रव्रम पर आते हैं, तो गाईज, अगला कोश सरम के सामने होगा, एक दुकंदा या एंटिबाइटी के ध्याने समय दिए, सक्सेसिव डिसकाउंट बराबर हमेशा आपको पता होना चाहिए, एस डी बराबर लिखेंगे, क्या, डी वन, अब पिलांस में, डी टू, अब माइनस, डी वन, गुने, डी टू, अप वन, में, सौ, डी यून, डी टू क्या है, तो 30-35, पिलाओ, मााइनस यहाँ, तो काटने घवाठ लते इसको काटे हो तो में तो ने कितना था-3 का दर्म कौनम इलाया है, कितने में बेचा है प्राइज निकालना कितने में, दोकनदानकि कितने में बेचा है तो Frст शू कर डिसकाउंट मिल र Pew है कितना भाई, किसी बस तो और साथ लिखेंगे और सब्सक्राइब पर तीसाथ जब पर तीसाथ रटाएंगे तो बट्टे में सब्सक्राइब और सब्सक्राइब कितना होगा 136 अब पहले से जूरो मौझूद है यानि तीरे सो साथ रुप्या में उस दुकंदान ने उस बस्तू को बीचा होगा कि लिए समझें नहीं समझें तीरे साथ रुप्या में होगा फिरेंट्स अगला कूस ने 15 सेंटीमीटर भूजा वाल एक सब्सक्राइब का उसकी भूजा से उन पात्यां किजिए मतलब विकॉर्ण और भूजा का रेसियो बताना है फ्रेंट समझें कैसे निकालेंगे हमने एक वर्ग बना लिया ऐसे यह हो गया वर्ग हम नाम रहते हैं A B C D और यह एक विकॉर्ण हमने डल लिया यह हो गया विक हो तो भूजा तो दिया है लेकिन विकॉर्ण है नहीं तो विकॉर्ण कैसे निकालेंगे समझेगा देखिए इस तिरिभूज की देखिए क्या यह सौमकोर्ट तिरिभूज है कैसे यहां पर 90 डिगरी एंगल बनेगा कि लिए तो 90 डिगरी एंगल ट्रिंगल हो गया सक्राइब प्लस अधार अधार इसक्वायर यह क्या है यह यानि बीसी का स्कॉर्ण है बराबर क्या होगा लंब कितना है 15 15 का स्कॉर्ण अपलस अधार भी 15 15 का स्कॉर्ण सिक्थ 25 के स्कौर कितना गए technically स्कौर कितना गए foreign यहां पे जिए इदर ठेकेंगे स्कौईरूट में इंद全 Kath01 को ठाइब होगा तो 425 कीतना होगा समझा कैसे निकालेंगे 본 कि 450 हमने लिखो इसका निकालना कह वर्गमोल करेंगे कुटना हो आगवाई दो दो पाँच अब 200 जाए नहीं जाएगा तीन से करेंगे तीन से करेंगे तीन सते 21 और फीर थीन से करेंगे 25 फीर पांच सब जाएगा देखिए हमको निकालना क्या है यह क्या है स्क्वाई रूट है वर्गमोल में दो दूमका जोड़ा लगता है तो यह दो यह दो यह दो यह पांत जाहिए 15 यह यह पंदर रूट 2 सेंटीमीटर इस यह आगया क्या विखर्ण की पंद्रा है तो पंद्रे से पंद्रे काटेंगे तो कितना होगा टू रूटू रेस यह वह नहीं होगी नेक्स्ट प्रब्रम पर आते हैं अगला कोशन एक बिक रेता पचास के में दस की दर से संत्रे खरीता है और उन्हें सीपी मतलब क्राइम मुल्या पाचास रूपया में दस संत्रा खरीता है तो एक संत्रा कितने रूपया होगा एक संत्रा को तो पांच पर होगई पांच पर हमे इसाख आपको फायदा और आपको फायदा और हानी किस पर होती है हमेशा सीभी पर होती है कॉछ्छ पर पर ही होती है तो बट्ण डूंळी तो 5 होगे हैं आप पर थीसद के लिए गूंडे में सब पर 6 वर्ष में 7500 रुप्या हो जाती है यदि व्याज की दर्व में 3.5 वर्षन के ब्रीदी हो जाती है तो धनरासी कितनी हो जाएगी तो धनरासी निकालना टूटल एमाउंट निकाला है तो दिलो दिमाग से समझेगा बहुत ही लाजबा कोशन है जो धन कितना है 5000 है छे साल किम आउन्स मीसदान माइनस मौलड़न कितना वही गया 5500 कि यह क्या है यह क्या है यह साल का ब्याज है इतना ब्याज बढ़ा किस पर इस पर तब हमको माउंट मिलता है इतना मतलब दर कैसे पता करेंगा तो एसाई बराब फर्मूला आपको पता होगी पी गूने आर गूने टी आ ओफवन में सो किलिए है हमने एसाई निकाला कितना है दो हजार पांसो पचास उर्पया मुल्दन है कि इतना पांच हजार आर- तो पता करना या और टी कितना है चोई साल आ बटे में सो देखें दो जिरो से दो एक जिरो काट दिया एक जिरो से एक जिरो आब इसको काट सकते हैं, पांच पचे, पचेश पांच एकं़ पांच यानि आर कमts का मैं भाहले पूछे नियौम ने बहा धाना कितना होगा START यह आठे 48 पॉइंट 5 परसेंट की रेट से यह ब्याज इतना बढ़ा हुआ है कि लिए अब कोशन बोला गया है कि इसमें इस रेट में 3.5 परसेंट के बिरिधी हो जाती है तो इसमें 3.5 परसेंट जोड़ती दी कितना अबरॉन 22 परसेंट 12 मारे परसेंट हो गया बारे परसेंट पिया हो ऑशन की एक 18 परसेंट से 5000 kmodel ऐसे साल कितना व्याज देगा पहले यह पताมา करते हैं बहुत हिले जबा को स्थारी कितना परावाइदीрий है यही फर्मूला पिक चात्तर बाक्तर कितना पता है थिस सार्थ तिप और यह बान के थितना होका बर शेएंगौा काई पहुत हिला जवाब कोशन है इसको दिलों दिमाग से समझे हुए तो डाउट के लिएगा अगर आपको मज़ारे तो लाइक करिएगा निव है चैनल पर ताजा ताजा प्रेस एक दाम सब्सक्राइब करने का चलते हैं नेक्स्ट प्रबलम पी तो अगला कोशन एक लंबरी थ हुए और उसकी उचाई पांट सेंटीमेटर है तो उसका वकर फिष्ट का च्छेथफल ग्याद के लिए त्यांसे समझेगा बहुत हिला जबाप कोशन देखिए बेलन का आयतन क्या होते है भाई पाई आर इसक्वाइर एच यह बेलन का आयतन हो गया जबकि आयतन दिया कि कितना है आयतन 6,000 6,930 अब समझेगा पाई का भाईलू मैं राख सकता हम 22 बटे साल आर को निकालना ही है हमको अगुने एच कितना है भाई पांच 6,930 यहां से मैं आर फाइन कर रहा हूं कि लिए बाइस से सो काटे कितनी बार में कटेगा 315 बार में कि लिए पांच से स्कॉइर बार में कितना होगे तो लाएगे तो गुना करें कितना होगे 441 सातरी का 21 यानि 441 कि लिए अब यहां से आर का भाईली पूछ रहा हूं यहां पे स्कॉइर इदर फेकेंगे तो खोपड़ी चला जाएगा क्योंकि स्कॉइर रूट हो जाएगा अंदर आ जाएग यानि और का भाईली एक इस क्लिए आर का भाईली आ गया 21 से एनित्य दिजिया आ गई 21 हमको फाइंड करना क्या वक रफिस छेतर वाई वक रफिस छेतर क्या होता वाई 2 पाई रच तू रखेंगे 22 बटे 7 रख सकते हैं आर का भाईली हमने निकाला है 21 और 25 पांच सातरी क क्लियर अगले problem फ्रीण्टS अगला question नें संख्याओं को लगुत्ता संफ्र पर Years महत्रम संफ्रता करतें का योग 252 है यदि पहली संख्या 24 तो दोसरी संख्या ग्रण के ये कितीजाह किता दूसरी संख्या निकाल बोला गया है तो है यूग 252 है यानि एक्स पलस 13 एक्स बराबर कितना होगा 252 किलिए इनको जूड़ेंगे तो 14 एक्स बनेगा बराबर में 252 मतल्ब एक्स का भालू यहां से कितना काटेंगे तो भाई कितना होगा 18 आएगा 14 कम 14 14 आधि एक्स बरहें अठार अगया दोमक्ना निकाल लिया हमकु निकालना गुने LCM, बराबर एक फर्मूला क्या होगा, HCF गुने LCM बराबर पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या को हमने मल लिया A, आद दूसरी संख्या हमने मल लिया B, दूसरी संख्या को a और हाल करने के लिए किलिये कितना हमने निकल नहीं है 18 और आप समझे आठारतिय कितना होगा वाई चौन होगा तीन से सो काट सकते हैं तीन से काटें तीन सटे 21 अच्छाबाल तीन अठे 24 कितना होगा बी का फालू कितना आ गया इस केस में आपको एक फार्मूला पाता होना चाहिए क्या डारेक्ट आपको यहाज होना चाहिए है क्या डिस्टेंज हमको दोरी पूछा गया तो डिस्टेंज आपको याद रखेंगे इस वन ने अज्टि अब बटे में इस यॉन प्लस एक स्टू गुने टी टी क्या है टाइमं डोनों इस स्पीड यह फिड है फिले पहला इसक उड़े पर दूसरा सबिक पच आपको आप यहां पारखेंगे 44 हम बट्टे में 3 अब इसको राखेंगे 2 गुणा करेंगे तो 1750 बनेगा बट्टे में दोनों जोड़ेगे तो 165 अब गुने में 44 बट्टे में 3 होगा कि लिए अब दीखें कूछ नहीं करना है अब अब तहलका मचाना है कैसे कंटेगा इसको काट सकते 15 अगला कूर्स ने एक कohlय कोला हूज रखा पांच के अनुवह बाट पर नहीं मद पराप्त हूए कि यदि पंदेजान मतों मैं से 19% अबायद मत हैं तो सीमा और गीता का पच्छ में डाले गए मतों का अंतर मत है कितना है फिर जहां देखिए कैसा हल करें देखिए इस सीमा जी से गीता किला कि इनका रेस्यु चार अरुपाथ 5 आगे समझे देखिए देखिए 4 अरुपाथ 5 सो मैं से 19% माइनस करें तो कितना बचेगा 81% यानि 81% क्या ही 30 पर्तिसत के लिए बत्टे दोनों का डिफरेंस बता रहें इन दोनों का अंतर कितना है एक लिखा इन दोनों रेशियो को जोड़िये पांच और चार कितना होगा नौ तब बटे मना अज इतना भाइलिड भोटे उससे गुना कर देजिए बारे हजार डिफरेंस अगर आपको हलका सा भी थोड़ा सा भी अगर आप कूशन समझ भाए तो एक वीडियो का लाइक करेंगा और नया है ताजाए फ्रेस अदम फ्रेस ताजा ताजाए तो इस चैनों को सब्सक्राइब करने करने करें